फुल एलईडी सेटअप में 16 इंच के आपको व्हील्स मिल रहे हैं, चारों टायर में डिस्क ब्रेक मिल रहे हैं। यार शार्क फिन एंटीना आपको मिल रही है, डिफॉगर है और वाइपर भी है, मतलब थोड़ा सा यूनिक है यार। बिल्ड क्वालिटी यहीं से समझ में आती है। फीचर्स देख के चौंक मत जाना आप बिल्कुल। डिजिटल प्लस एनालॉग आपको मिल जाता है, बड़ा सा आपको टच स्क्रीन मिल जाता है, पूरा का पूरा आपको लेदर फिनिश मिल रहा है, ये पूरा कार्बन फाइबर फिनिश में दिया हुआ है, साथ में डेडिकेटेड आर्म रेस्ट भी मिल रहा है, यूएसबी कनेक्टिविटी भी यहाँ दी है यार, मतलब टर्बाइन जैसा दिखता है। रियर एसी वेंट्स भी आपको मिल जाते हैं। तो यार पावर और परफॉर्मेंस काफी बढ़िया आपको मिलने वाली है इस इंजन के साथ में। प्राइसिंग कितनी है भाई? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NITIN GHULE और सामने आप देख रहे हैं mg astor। अब ये जो है mg astor का पर्टिकुलर स्टार्टिंग वेरिएंट है। यार फीचर्स इसमें इतने बढ़िया मिल जाते हैं ना यार, mg astor का जो स्टाइल वेरिएंट है ना, इसमें ऐसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो आपको दूसरी कंपनीज के top model में देखने को मिल जाते हैं। जी बिल्कुल आपने सही सुना है, बहुत सारे इसमें ऐसे आपको फीचर्स मिल जाएंगे जो बिल्कुल आपके दिमाग को हिला देने वाले हैं, क्योंकि यार काफ़ी बढ़िया फीचर्स के साथ में ये आपको मिल जाती है। अब वो क्या फीचर्स है वो सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। इंटीरियर, एक्सटीरियर, Walkaround और इसका ऑनरोड प्राइस, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। अगर आपका mg astor लेने का प्लान है तो ये वीडियो आपके लिए। अगर ये वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि सारी चीज़ें जो है आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। सबसे पहले यार इसका जो रोड प्रेजेंस है, आप देखिए फ्रंट प्रोफाइल से काफ़ी बढ़िया रोड प्रेजेंस आपको देखने को मिल जाता है इसमें, और चीज़ें नोटिसेबल होगी आपको, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी दिख रही होंगी आपको जो यार मेरी बात को बिल्कुल करेक्ट करती हैं। सबसे पहले विड्थ की अपन बात कर लेते हैं, 1809 mm की इसकी ओवरऑल विड्थ मिल जाती है। यार एसयूवी में जो इसका लेवल है ना, जो बिल्ड क्वालिटी और साथ में जो परफॉर्मेंस आपको मिलता है ना, वो तो एकदम नेक्स्ट लेवल है। सबसे पहले विड्थ मैंने आपको बता दी। सेंटर में अगर देखें तो आपको MG का लोगो मिल जाता है और सेलेस्टियल स्टाइल में आपको इसकी जो ग्रिल है वो मिल जाती है एकदम थ्री डी स्टाइल में। नीचे आपको स्किड प्लेट मिल जाती है। अब इसके अगर हम हेडलैम्प्स की बात करें तो देखिए टर्न सिग्नल्स आपको दिख रहे हैं, उसके नीचे आपको एलईडी डीआरएल्स दिए हुए हैं और हॉक आई डिज़ाइन में आपको इसके प्रोजेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाते हैं और ये दिए हुए हैं यार फुल एलईडी सेटअप में, मतलब पूरा का पूरा एलईडी सेटअप इसमें आपको मिल जाता है। नीचे फॉग लैम्प्स आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलते। ओवरऑल अगर लुक्स की बात करें तो फ्रंट प्रोफाइल से कुछ ऐसे लुक्स आते हैं mg astor के स्टाइल वेरिएंट के। अब साइड प्रोफाइल में हम जाते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको व्हील्स जो है उसके सेक्शन की अगर बात करें तो टू फिफ्टीन सिक्सटी are sixteen, मतलब सिक्सटीन इंच के इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, स्टील रिम्स दिए हैं, व्हील कवर्स आपको इसमें मिल जाते हैं और साथ में यार फ्रंट में और रियर में आपको चारों के चारों टायर में डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। अब देखिए क्लैडिंग कितनी बढ़िया आपको मिल जाती है। अब यार एसयूवी है तो ग्राउंड क्लियरेंस जो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो वो कितना है इसमें, इसमें आपको 185 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया कैपेबल ये कार हो जाती है इसके साथ में और काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करती है। अब ORVM की अगर बात करें तो बॉडी कलर्ड आपको मिल जाते हैं, टर्न सिग्नल्स इसमें इंटीग्रेट किए हुए हैं और ये जो ORVM है यार इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। मतलब आप देख रहे हो फीचर्स, 16 इंच के आपको व्हील्स मिल रहे हैं, चारों टायर में डिस्क ब्रेक मिल रहे हैं, साथ में ORVM जो है ये भी इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। अब देखिए ए पिलर और बी पिलर पूरा ब्लैक्ड आउट किया हुआ है।
क्रोम की भी लाइन आपको मिल रही है थ्रू आउट। देखिए क्वार्टर ग्लास भी यहाँ पे दिख रहा है, ग्लास एरिया काफ़ी बढ़िया इसमें आपको मिलने वाला है। अब साइड प्रोफाइल से देखें तो कुछ ऐसे लुक्स आते हैं mg astor के स्टाइल वेरिएंट के। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो यार प्रॉपर एक एसयूवी वाले जो डायमेंशन है ना और जो कंफर्ट है आपको इसमें मिलने वाला है। अब ओवरऑल अगर लेंथ की बात करें तो तिरालीस सौ तेईस एम एम की इसकी ओवरऑल लेंथ है। विड्थ तो मैंने आपको बता दी। व्हील बेस की अगर बात करें तो यार पच्चीस सौ पिचासी एम एम का व्हील बेस, ज़बरदस्त इसमें आपको स्पेस मिलने वाला है इंटीरियर में, वो भी अभी हम अंदर जाके चेक करने वाले हैं। ये हो गया ग्राउंड क्लियरेंस, मैंने आपको बता ही दिया। अब साइड में क्या बचता है, यहाँ पे आपको मिल जाता है फ्यूल फिलर कैप। अब 48 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी की हो गई। और साथ में इसकी अगर माइलेज की बात करें तो 17 से 18 के एम पी एल का इसमें ए आर आई के साथ में क्लेम्ड माइलेज मिल जाता है। तो माइलेज भी काफ़ी बढ़िया इसमें आपको मिलने वाला है परफॉर्मेंस के साथ में। अब साइड प्रोफाइल से लुक्स कुछ ऐसे आते हैं आपको mg astor में। अब रियर प्रोफाइल के साइड में हम जाते हैं तो देखिए यार शार्क फिन एंटीना आपको मिल रहा है, वो भी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में। अब देखिए इंटीग्रेटेड आपको स्पॉइलर मिल जाता है, साथ में हाई माउंट स्टॉप लैंप है, रियर डिफॉगर है और वाइपर भी है। मतलब यार क्या फीचर्स छोड़ दिए, मतलब स्टार्टिंग वेरिएंट में ही ज़बरदस्त फीचर्स आपको मिल जाते हैं mg astor में। सेंटर में अगर देखें तो mg का लोगो मिल जाता है, astor की बैजिंग और ZS की बैजिंग आपको मिल जाती है। अब टेल लैम्प्स की अगर बात करें तो ये देखिए डिज़ाइन तो यार मतलब डिज़ाइन लैंग्वेज जो है ना astor की काफ़ी बढ़िया देखने में लगती है, मतलब चारों ही साइड से काफ़ी बढ़िया इसके डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएंगे। Turn signals, reverse parking lamp और ब्रेक लैंप्स आपको सारा का सारा यहाँ पे हेलोजन सेटअप मिल जाता है। अब ये देख लिया अपन ने, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको मिल जाते हैं, कैमरा आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता। रियर और फ्रंट में आपको स्किड प्लेट मिल जाते हैं और रियर से कुछ ऐसे लुक आते हैं mg astor के स्टाइल वेरिएंट के। अब देखिए दो रिफ्लेक्टर्स भी आपको मिल जाते हैं। अब बूट स्पेस को ओपन करना है तो ये देखिए यहाँ से इसको ऐसे करके थोड़ा सा यूनिक है यार, देखने में काफ़ी बढ़िया ये लगता है। बूट स्पेस ओपन हो गया और यहाँ पे जो बूट स्पेस है यार काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाला है। अब वो कितना है, 450 लीटर का इसमें आपको बूट स्पेस मिल जाता है। यार बूट लाइट भी आपको यहाँ पे मिल रही है और बूट स्पेस जो है वो एकदम फ्लैट मिल रहा है। मतलब प्रीमियम ब्रांड यार mg जो है ना हर चीज़ में ध्यान रखता है। तो ये देखिए यहाँ पे पूरा फ्लैट मिल रहा है, साइड में थोड़ा स्पेस मिल जाता है और इसके नीचे मिल जाता है अपने को स्पेयर व्हील। अब इसके अगर सेक्शन की बात करें तो two fifteen sixty R sixteen, मतलब यार फुल साइज़ का यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील भी मिल रहा है, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। टॉप साइड में आपको मिल जाती है क्लैडिंग और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो यार जो थर्ड साउंड आता है ना वो भी काफ़ी बढ़िया आपको इसमें मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है आपको mg astor में। अब क्रैश टेस्ट की रेटिंग तो नहीं है, लेकिन जो क्वालिटी है ना डोर्स की होल्ड करने में काफ़ी बढ़िया लगती है। अब वॉक अराउंड अपन ने सारी चीज़ें देख ली है, अब इंटीरियर में देख लेते हैं कि इसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं स्टाइल वेरिएंट में। सबसे पहले डोर हैंडल्स देखिए, यहाँ पे भी यार आपको पूरा क्रोम मिल जाता है, चारों डोर हैंडल्स में आपको क्रोम मिल जाता है। अब डोर पैनल की अगर बात करें तो यार डोर्स काफ़ी हैवी इसमें आपको मिल जाते हैं, बिल्ड क्वालिटी यहीं से समझ में आती है। डोर पैनल की अगर बात करें तो देखिए ये पूरा सॉफ्ट टच है यार, जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है ना वाइट वाइट पूरा और पूरा का पूरा लेदरेट है, मतलब कपड़ा लगा के नहीं दिया, पूरा लेदर फिनिश है, पूरा लेदरेट है, सॉफ्ट टच है। अब नीचे अगर देखें तो बॉटल होल्डर, अच्छा ये रह गया था, यहाँ पे पावर विंडो के बटन्स मिल जाते हैं लॉक अनलॉक करने के लिए, और नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। इसमें आपको टोटल चार स्पीकर्स मिल रहे हैं। साउंड सिस्टम भी बड़ा ज़बरदस्त है, वो भी अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिए यार, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है और मज़ा आने वाला है आपको आगे। अब सीट्स की अगर बात करें तो देखिए सीट भी काफ़ी बढ़िया और काफ़ी वाइड, देखिए एक्सटेंशन भी आपको मिल रहा है, साथ में हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। फैब्रिक अपोजिटरी है, लेकिन यार ये देखिए स्कूप्स काफ़ी बढ़िया हैं, और ये देखिए एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं। अब अंदर हम बैठ के देख लेते हैं कि क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं आपको mg astor के स्टाइल वेरिएंट में। स्टार्टिंग वेरिएंट है, दोबारा मैं आपको बता रहा हूँ, फीचर्स देख के चौंक मत जाना आप बिल्कुल। सीट को कर लेते हैं थोड़ा पीछे और गेट को कर लेते हैं बंद, जिससे शोर हो जाएगा थोड़ा कम। अब सबसे पहले इस टीटी को भी बंद कर देते हैं, चलिए ये रहा, और चाबी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ऐसी कुछ इसमें आपको चाबी मिल जाती है, तीन फंक्शन मिल जाते हैं और एक फ्लिप की मिल जाती है, सेंट्रल लॉकिंग भी मिल रही है, मतलब यार सेंट्रल लॉकिंग तो बहुत छोटी चीज़ है। अब देखिए लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक करने के लिए तीन ऑप्शन हो गए और यहाँ पे फ्लिप की। तो इसको मैं सबसे पहले लगा देता हूँ और देख लेते हैं इसके जादू। जादू मतलब ये ऑन हो जाएगा ना क्लस्टर। ये देखिए जान सी आ गई है बिल्कुल कैबिन के अंदर। अब सबसे पहले स्टेयरिंग व्हील की बात कर लेते हैं। तो डी कट शेप में आपको स्टेयरिंग व्हील मिल जाता है, सेंटर में mg का लोगो मिल जाता है, अब लेफ्ट साइड में और राइट साइड में दोनों साइड आपको स्टेयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स मिल रहे हैं यार, ज़बरदस्त फीचर्स मिल रहे हैं इसमें। अब देखिए लेफ्ट साइड में मल्टीमीडिया कंट्रोल्स और राइट साइड में आपको जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे सारी बटन्स आपको मिल जाती है। अब इसको अगर एडजस्ट करना है तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिक ऑप्शन इसमें आपको नहीं मिलता। अब कार को ऑन कर लेते हैं और देख लेते हैं इसका जो रिफाइनमेंट लेवल है वो कैसा है, क्योंकि यार पेट्रोल इंजन के साथ में आती है astor, लेकिन इसका जो रिफाइनमेंट के साथ में परफॉर्मेंस है ना वो काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। तो चलिए इसको ऑन करके अपन देख लेते हैं। तो ये मैंने किया क्लच प्रेस और ये हो गई यार, ऑन हो गई है, लेकिन वाइब्रेशन तो बिल्कुल फील नहीं हो रहा यार। देखिए ना स्टेयरिंग में ना आपको गियर लीवर में, मतलब रिफाइनमेंट लेवल काफ़ी बढ़िया आपको इसमें मिलने वाला है। अब एसी ऑन कर लेते हैं, गर्मी काफ़ी हो रही है तो यार एसी ऑन हो गया और स्टार्टिंग से ही ना काफ़ी बढ़िया यार ठंडी हवा आ रही है, मतलब कूलिंग काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाली है। तो चलिए ये सारी चीज़ें अपन ने देख ली स्टेयरिंग से रिलेटेड। अब लेफ्ट साइड में अगर देखें तो आपको हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं और राइट साइड में अगर देखें तो आपको वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की अगर बात करें तो यहाँ पे डिजिटल प्लस एनालॉग आपको मिल जाता है। अब यहाँ पे स्पीडोमीटर दिया हुआ है, सेंटर में आपको मिल जाती है एमआईडी और राइट साइड में आपको टैकोमीटर मिल जाता है। एमआईडी को चेक करने के लिए आपको ये जो बटन है यहाँ से आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए बैटरी वोल्टेज दिखा रहा है, करंट स्पीड दिखा रहा है, रेंज दिखा रहा है, करंट जर्नी दिखा रहा है, मतलब काफ़ी सारे फीचर्स आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अब राइट साइड में अगर देखें तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल आपके जो ओआरवीएम है उसको कंट्रोल करने के लिए बटन और हेडलाइट लेवल करने के लिए स्विच मिल जाता है। अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो यार ये देखिए बड़ा सा आपको टच स्क्रीन मिल जाता है और ये देखिए यार ये पूरा का पूरा आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है टॉप साइड में। और ये देखिए व्हाइट कलर का पूरा का पूरा आपको लेदर फिनिश मिल रहा है और सॉफ्ट टच दिया हुआ है, ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। अब सेंटर में आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, हैजार्ड का बटन मिल जाता है और 10.1 इंच की आपको यहाँ पे स्क्रीन मिल जाती है। अब ये कनेक्ट करती है एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। साथ में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी मिल रहा है, है ना मज़े की बात। मतलब यार स्टार्टिंग वेरिएंट में पूरे फीचर्स भर भर के दिए हैं MG ने, तो उसमें तो कोई कमी नहीं करी है। अब देखिए नीचे आपको मिल जाते हैं इसके फिजिकल बटन्स, उसके नीचे अगर देखें तो 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, दो आपको चार्जिंग सॉकेट मिल जाते हैं। हाँ, इसके अगर रिस्पॉन्स की बात करें ना तो रिस्पॉन्स भी काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाता है। तो यार ये जो स्क्रीन है ना रिस्पॉन्सिव भी है, मतलब इसका कोई नहीं है। और होम पे जाना है तो फिजिकल बटन आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो ये हो गया। अब पीछे हम आते हैं तो देखिए यार ये पूरा कार्बन फाइबर फिनिश में दिया हुआ है और यहाँ अगर देखें तो आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाता है और हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। अब पीछे अगर हम आते हैं तो आपको मिल जाता है 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स। अब इसमें आपको रिवर्स एंगेज करना है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा डाउन करके ऐसे आपको रिवर्स एंगेज करना पड़ता है, तो ये थोड़ा सा यूनिक है जो आपको MG astor में मिल जाता है। अब देखिए यहाँ से कितना क्लियर व्यू दिखा रहा है आपको जो रिवर्स पार्किंग सेंसर है उसके लिए। तो इसको अपन न्यूट्रल कर लेते हैं। उसके पीछे आते हैं तो यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है क्रोम टिप के साथ में, साथ में डेडिकेटेड आर्म रेस्ट भी मिल रहा है, सॉफ्ट टच दिया हुआ है। इसके अंदर देखें तो यहाँ पे इतना कुछ आपको स्पेस मिल जाता है। तो ये हो गया। ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया साइज़ दिया हुआ है इसमें भी। अब यहाँ अगर देखते हैं तो टिकट होल्डर मिल जाता है, इस साइड कुछ नहीं है। सेंटर में IRVM मिल जाता है जो आप डे एंड नाइट एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली। USB कनेक्टिविटी भी यहाँ दी है यार, मतलब डैश कैम आप इंस्टॉल करवाएंगे ना तो कहीं से वायर खींचने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट यहाँ पे आप कनेक्ट कर सकते हैं। एयर बैग इन्फॉर्मेशन दे रहा है, कैबिन लाइट दे रहा है, वो भी LED, मतलब प्रीमियमनेस का पूरा ध्यान रखती है। यहाँ आपको मिल जाता है माइक और लेफ्ट साइड में अगर देखें तो यहाँ पे एयर बैग की इन्फॉर्मेशन दी हुई है। तो ये हो गया। तो अपन ने फ्रंट के सारे फीचर्स देख लिए। अब ये एसी का जो डिज़ाइन है यार पर्सनली मुझे काफ़ी बढ़िया पसंद आया, मतलब टरबाइन जैसा दिखता है और देखने में काफ़ी यूनिक लगता है और इससे आप इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। अगर आपको फ्लो नहीं चाहिए एसी का तो इसको आप ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये बढ़िया चीज़ दी है यार इसमें। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो वो क्या मिल जाते हैं, तो फ्रंट में आपको दो एयरबैग मिल जाते हैं, ड्राइवर साइड और पैसेंजर साइड, साथ में ABS, EBD और traction control, electronic stability program और हिल स्टार्ट असिस्ट, मतलब सारे के सारे सेफ्टी फीचर्स भी इसमें मिल रहे हैं आपको। तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो चलिए फ्रंट की सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, अब चलते हैं रियर सीट में और देख लेते हैं वहाँ पे आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो सीट को अपन ने कर लिया एडजस्ट और चलते हैं रियर सीट में और वहाँ पे कंफर्ट देख लेते हैं और फीचर्स देख लेते हैं क्या मिल जाते हैं। तो ये अपन ने कर दिया कार को ऑफ। अब चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ के फीचर्स।
अब रियर डोर में अगर देखें हम तो यहाँ पे भी आपको सॉफ्ट टच दिया है यार, ये पूरा सॉफ्ट टच दिया हुआ है। पावर विंडो का बटन, बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। अब सीट्स की बात करें तो यार काफ़ी वाइड सीट इसमें आपको मिल जाती है। फैब्रिक अपोल्स्ट्री दी है लेकिन क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं, डेडिकेटेड आर्म रेस्ट भी दिया हुआ है। चलिए अब बैठ के हम देख लेते हैं। तो ये जो सीट है मेरे हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है और मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और मेरे हाइट के अकॉर्डिंग सीट एडजस्ट है। लेग रूम देखिए कितना बढ़िया मुझे लेग रूम मिल रहा है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मुझे मिल रहा है, मतलब काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट्स है। साथ में रिक्लाइन एंगल भी काफ़ी बढ़िया है। रियर एसी वेंट्स भी आपको मिल जाता है। सेंटर में आपको माइनर सा एक हम्प मिल जाता है तो कोई इशू नहीं है। अब देखिए यहाँ पे आपको कप होल्डर्स भी मिल रहे हैं, ये काफ़ी बढ़िया है यार, मतलब डिटेलिंग में काफ़ी ध्यान दिया है MG ने। अब सीट्स की अगर बात करें तो काफ़ी वाइड सीट आपको मिल जाती है, तीन पैसेंजर इजीली बैठ के इसमें ट्रैवल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अब रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है mg astor के स्टाइल वेरिएंट का। अब स्टार्टिंग वेरिएंट है और फीचर्स तो आप देख ही रहे हैं यार कितने ज़बरदस्त इसमें मिल रहे हैं। तो चलिए अब सारी चीज़ें अपन ने रियर की देख ली है, अब इंजन पे देख लेते हैं कि वहाँ पे आपको क्या देखने को मिल जाता है और पावर कितनी मिल जाती है। चलिए वो देख लेते हैं अपन। तो इंजन पे ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे एक बटन मिल जाता है, इसको आप जैसे पुल करेंगे तो इंजन पे ओपन हो जाएगा, तो वो हम देख लेते हैं। अच्छा, नीचे आपको तीन पेडल्स मिल जाते हैं और एक आपको डेडिकेटेड डेड पेडल भी देखने को मिल जाता है, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। चलिए देख लेते हैं अपन इंजन बे को ओपन करके। तो ये है mg astor का 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन। अब इसकी अगर पावर की बात करें तो इसमें आपको लगभग 108 bhp का पावर मिल जाता है और साथ में इसमें आपको 144 Nm का टॉर्क। तो यार पावर और परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाली है इस इंजन के साथ में, और साथ में जो माइलेज है यार वो भी काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाला है। 16 से 17 के एम पी एल का ए आर आई के साथ में क्लेम्ड माइलेज मिल जाता है। और आपके पास अगर astor है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको कितना इसका माइलेज मिल रहा है। रिफाइनमेंट काफ़ी बढ़िया है, आपको एक्स्ट्रा इंसुलेशन भी मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए, तो इतना कुछ आपको मिल जाता है इसके लेआउट में। तो देखा आपने mg astor का जो स्टाइल वेरिएंट है यार, स्टार्टिंग वेरिएंट में ही इतने बढ़िया फीचर्स इसमें दे दिए, साथ में परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया आपको मिलने वाला है इस इंजन के साथ में, और इसका रिफाइनमेंट तो यार काफ़ी बढ़िया है, मतलब कैबिन में फील ही नहीं होता यार कार ऑन होती है, तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो चलिए सारी चीज़ें अपन ने डिटेल में देख ली है, तो मुझे लगता है सारे जो कन्फ्यूजन थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका जो आंसर है मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूँगा। अब आती है बात मुद्दे की, वो है इसकी प्राइसिंग। अब वो कितने में आ जाती है? स्टार्टिंग वेरिएंट में जब से बोल रहा हूँ फीचर्स दिखा रहा हूँ, लेकिन प्राइसिंग कितनी है भाई? तो एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये दस लाख अंठावन हज़ार में आपको एक्स शोरूम आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आपको बारह लाख इकतीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है बालाघाट सिटी मध्य प्रदेश की है। और इस वक्त हमें MG showroom Balaghat के जो न्यू शोरूम है उसमें, तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, तो कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी ये कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।